नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे core के बारे में, core की क्या क्वालिटीज होनी चाहिए और core के functions के बारे में कि core क्या-क्या वर्क करती है। ये casting में यूज होती है चीजें। तो सबसे पहले बात करते हैं हम core के बारे में। core एक टाइप का डिवाइस है या एक टाइप की बॉडी है जो कि मेटल्स की बनी रहती है, रिफ्रैक्टिव मटेरियल टाइप्स की बनी रहती है, और वर्क जो है उसका वो बेसिक है कि किसी casting के अंदर एक्स्ट्रा रिसेस बनाना। मींस कोई casting है तो कोई casting के अंदर यहाँ पे हम होल प्रोड्यूस करें, तो होल प्रोड्यूस करने के लिए कास्ट, core का यूज करते हैं। जैसे आपके पास यहाँ पे फिगर मेंशन है कि ये casting है, इस casting के अंदर होल प्रोड्यूस करने के लिए हमने सेंटर में core लगा दी है ताकि आसानी से होल प्रोड्यूस हो सके। तो इस तरह से हम इसकी सहायता से किसी casting के अंदर होल प्रोड्यूस करते हैं। अब इसकी क्या-क्या एसेंशियल क्वालिटीज होनी चाहिए core की कि जब हम इसको यूज करें casting के अंदर। सबसे पहली क्वालिटी होनी चाहिए हाई रिफ्रैक्टिवनेस। हाई रिफ्रैक्टिवनेस से मीनिंग क्या है कि ये जो है ये विदस्टैंड करे हाई टेम्परेचर जो मोल्टन मेटल का रहता है उसके साथ भी ये विदस्टैंड करे। इससे मीनिंग क्या है कि जब हम केविटी के अंदर मोल्टन मेटल को फिल करते हैं तो जो हमारी मोल्टन मेटल रहेगी उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहता है, तो उस दौरान ये विदस्टैंड करे, ये वहां पे मेल्ट ना हो जाए, तो ये हाई रिफ्रैक्टिवनेस होनी चाहिए। दूसरा क्या है, सफिशिएंट स्ट्रेंथ। इसकी जो स्ट्रेंथ है वो इतनी सफिशिएंट रहे कि ये टूटे ना, ये ऐसा ना हो कि बीच में ही ब्रेक हो जाए, ताकि हमारी प्रॉपर जो हम, हमें एक्स्ट्रा रिसेस करना है वो रिसेस ही ना होने पाए, होल ही ना होने पाए, तो सफिशिएंट इसकी स्ट्रेंथ होनी चाहिए। नेक्स्ट है हाई परमिएबिलिटी। हाई परमिएबिलिटी से मीनिंग क्या है, एस्केप ऑफ गैसेज। ये इस तरह की ना हो कि वहां पे जो केविटी है मोल्ड के अंदर तो वहां गैसेज ही जनरेट कर दे। ये कुछ इस तरह की होनी चाहिए ताकि गैसेज क्रिएट ना हो, उन गैसेज को आसानी से हम बाहर निकाल पाए, ताकि केविटी पे क्रैक ना हो, केविटी पे ब्लो होल्स ना आए, केविटी पे जो है, केविटी से मीनिंग है कि casting पे पोरोसिटी की प्रॉब्लम ना हो, तो इस तरह की दिक्कतें ना हो, तो ऐसी हमारी core होनी चाहिए।
नेक्स्ट पॉइंट होता है कि स्मूथ सरफेस। core इस तरह की होनी चाहिए कि जो casting है, जो casting हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, उस casting के अंदर जो हॉल है तो उसका जो सरफेस है कंप्लीटली वो बिल्कुल स्मूथ रहे, ये खराब ना करे उसको, ये बिल्कुल एग्जैक्ट शेप और साइज जो है उसी के अकॉर्डिंग वहां पे core में एक्स्ट्रा रिसेस करे। तो ये क्वालिटीज होनी चाहिए core में। अब बात करते हैं functions of core. Core जो है casting के अंदर क्या-क्या वर्क करती है। एक तो to achieve the deep recesses, जो गहरे होल हैं वो गहरे रिसेसिस जो हैं वो प्रोड्यूस करने के काम आती है ये। दूसरा to improve the mould surface, mould का जो सरफेस है उसको प्रॉपरली इंप्रूव करने के काम आती है हमारी core. और लास्ट है टू प्रोड्यूस एग्जैक्ट होल, जब उसकी क्वालिटी अच्छी रहेगी तो वो होल भी एग्जैक्ट प्रोड्यूस करेगी। मींस हमें जिस भी शेप की हमारी core रहेगी, core है हमारे पास मान लीजिए वहां पे कोई रेक्टेंगुलर शेप की है तो वो रेक्टेंगुलर टाइप का होल रहे वहां पे। हमारी जो core, core है वो कोई ट्रायंगुलर शेप की हो तो ट्रायंगुलर शेप, कोई फ्लैट शेप की है तो वो फ्लैट शेप का वहां पे प्रोड्यूस करे। तो मींस जिस तरह की हमारी core है, मान लीजिए कोई सर्कुलर होल चाहिए हमें तो सर्कुलर टाइप की core, तो जैसी हमारी core रहेगी वैसा ही होल प्रोड्यूस होगा। जब उसकी क्वालिटी अच्छी रहेगी, एग्जैक्ट उसकी डायमेंशंस रहेंगी, तो होल भी हमारा एग्जैक्ट प्रोड्यूस होगा। तो ये होता है core. core की क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए और core क्या-क्या functions करती है। Thank you दोस्तों।